Hello dear students, welcome to Magnet Brains. मैं संचिता जैन आप सभी की Social Science एजुकेटर आज के सेशन में लेके आई हूं आप सभी के लिए क्लास 9 के सामाजिक विज्ञान में भूगोल यानी कि geography का Chapter नंबर 4 जिसका नाम है जलवायु। और जलवायु में आज के टॉपिक का नाम है भारतीय मानसून। जी हाँ, आज के सेशन में हम जानने वाले हैं कि भारत में मानसून कब शुरू होता है, कैसे मानसून भारत में प्रवेश करता है, भारतीय मानसून की कितनी शाखाएं हैं, कब कब उन शाखाओं के द्वारा कहां-कहां किस प्रकार से बारिश होती है। तो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जल्दी से जल्दी और ज्यादा से ज्यादा आज के सेशन को आप सभी लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, क्योंकि Magnet Brains प्रोवाइड कराता है क्लास 6 से लेकर क्लास 12 तक के सारे कोर्सेज, वो भी एकदम free of cost high quality education के साथ। अगर आप ई बुक्स और ई नोट्स भी चाहते हैं उसकी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, वहां से आप अवेल कर सकते हैं। हमारे पास आपके लिए cbse board, mp board, UP board, bihar board, Delhi board, Rajasthan board, इतने सारे बोर्ड के कोर्सेस अवेलेबल हैं। साथ ही साथ उन सारे स्टेट बोर्ड के, अ, कोर्स को कंप्लीट कराया जाता है जिनके यहाँ ncert का पैटर्न फॉलो होता है, क्योंकि हम पढ़ाते हैं आपको NCERT से। तो इतनी सारी अच्छी बातों के साथ और आपके लाइक शेयर के साथ शुरू करते हैं आज का ये सेशन जिसका नाम है भारतीय मानसून। तो चलिए शुरू करते हैं। देखें जी, इंडियन मानसून, भारतीय मानसून की बात हो रही है तो भारत की जलवायु मानसूनी पवनों से बहुत अधिक प्रभावित है, क्योंकि भारत की जलवायु कैसी है? जब हमने जलवायु के बारे में जाना था और भारत की जलवायु के बारे में जाना था तो हमने ये जाना था कि भारत की जलवायु मानसूनी है। ठीक है, तो यहाँ पर वही बात कही गई है कि भारत की जलवायु मानसूनी पवनों से बहुत अधिक प्रभावित है। अब मानसून शब्द की हम बात करें कि ये कहां से आया था, तो अरबवासी जो व्यापारियों की तरह भारत आए थे उन लोगों ने पवन तंत्र के इस मौसमी उत्क्रमण को मानसून नाम दिया था। मानसून शब्द किसने दिया था? अरब वासियों ने दिया था। अरबवासी व्यापारी बनकर भारत आए थे, व्यापार करने के लिए भारत आए थे, तो उन लोगों ने जब यहाँ के पवन तंत्र को देखा, ठीक है, इन मानसूनी पवनों को देखा, उसके बारे में जाना, तो मौसम के इस तरीके के उत्क्रमण यानी कि मौसम के इस तरीके के परिवर्तन को क्या नाम दिया? मानसून नाम दिया था। तो ये जो सवाल है अक्सर पूछा जाता है कि मानसून शब्द किसने दिया था, मानसून शब्द की उत्पत्ति कैसे हुई थी। ऑलराइट, तो आप बता देंगे कि अरब वासियों ने ये शब्द दिया था। और किससे ये शब्द बना है? ये बना है मौसम शब्द से बना है मानसून। किस शब्द से? मौसम शब्द से मानसून बना है।
ऑल राइट, और मौसम किस भाषा का शब्द है? मौसम जो है अरबी भाषा का शब्द है, अरबी भाषा का शब्द है मौसम। और मौसम शब्द से ही मानसून शब्द की उत्पत्ति हुई थी। ऑल राइट, ये दोनों बातें क्लियर हो गई। तीसरी बात की ओर बढ़ते हैं। तो मानसून के आगमन की बात हो रही है तो मानसून का आगमन, मानसून का प्रभाव उष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों में लगभग 20 डिग्री उत्तर और 20 डिग्री दक्षिण के बीच रहता है। कहां पर रहता है? क्षेत्र का नाम क्या है? उष्ण कटिबंधीय क्षेत्र। और भारत में उष्ण कटिबंधीय क्षेत्र कौन सा है? बताया था मैंने पिछले लेक्चर में, आप सभी को बताया था कि भारत का उष्ण कटिबंधीय क्षेत्र कौन सा है। तो भारत के उष्ण कटिबंधीय क्षेत्र की हम बात करें तो भारत का उष्ण कटिबंधीय क्षेत्र जो है, जो भारत का प्रायद्वीपीय भाग है, जो भारत का प्रायद्वीपीय भाग है, ये वाला भाग किसमें आता है? उष्ण कटिबंधीय क्षेत्र में आता है। किसमें आता है? उष्ण कटिबंधीय क्षेत्र में आता है। ठीक है, और मानसून की बात करें तो मानसून की उत्पत्ति दो शाखाओं से होती है भारत में। कौन-कौन सी वो शाखाएं हैं? एक है आपकी अरब सागर शाखा, अरब सागर शाखा, और दूसरी है बंगाल की खाड़ी की शाखा, बंगाल की खाड़ी शाखा। ऑल राइट, ऑल क्लियर? यहां तक की बात क्लियर सभी को? हाँ जी। तो तीसरा पॉइंट क्या कहता है? तीसरे पॉइंट में जो बात कही गई है कि मानसून का आगमन और मानसून का प्रभाव उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में लगभग 20 डिग्री उत्तरी अक्षांश और 20 डिग्री दक्षिणी अक्षांश के बीच में रहता है। ऑल राइट, क्लियर इतनी बात? तो भारत की जलवायु मानसूनी पवनों से बहुत अधिक प्रभावित है। मानसून शब्द की उत्पत्ति अरबी भाषा के मौसम शब्द से हुई है और मौसम किस भाषा का शब्द है? अरबी भाषा का शब्द है। और जब अरबवासी, अरब के लोग भारत व्यापार करने के लिए आए और यहाँ के मौसम परिवर्तन को उन्होंने देखा तो उसको क्या नाम दिया? पवन तंत्र को क्या नाम दिया? मानसून नाम दिया। फिर मानसून के आगमन की बात होती है तो मानसून का आगमन या मानसून का प्रभाव उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में लगभग 20 डिग्री उत्तर और 20 डिग्री दक्षिण के बीच देखा जाता है या रहता है। ऑलराइट, इतनी बात क्लियर। अब बढ़ते हैं अपन आगे, देखें अगली बात। हाँ जी, अब बात आती है अंतः उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र की। अंतः उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र क्या होता है?
ठीक, चलिए तो सबसे पहले ये इमेज आप ध्यान से देखें। पहले इस इमेज को देखना बहुत जरूरी है, फिर इस इमेज के थ्रू हम बाकी की थियरी पर जाएंगे। ऑलराइट, तो देखें, जैसा कि आप सभी को पता है, ऊपर है उत्तरी ध्रुव, नीचे है दक्षिणी ध्रुव। ठीक है, इतनी बात तो आप सभी को पता है। चलिए, तो यहाँ पर उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव को मेंशन कर लेते हैं। ये है आपका उत्तरी ध्रुव और नीचे है आपका दक्षिणी ध्रुव। ठीक है, क्लियर हो गई बात। बीच में क्या है, अपनी जीरो डिग्री की, जीरो डिग्री की भूमध्य रेखा है। ऑलराइट, इतनी बात क्लियर। और इसी भूमध्य रेखा के समानांतर में क्या है, जो बात अपन कर रहे हैं अंतः उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र की। ये रहा अंतः उष्णकटिबंधीय अभिसरण, अभिसरण क्षेत्र, जो कि भूमध्य रेखा के समानांतर ही है। क्लियर। अब इस अंतः उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र के आसपास क्या-क्या है उसको जानते हैं। तो देखिए, सबसे पहले इसके ऊपर देखें तो उत्तर पूर्वी व्यापारिक पवनें हैं। ठीक है, दिशाएं भी मेंशन कर लेते हैं हम तो और आसान हो जाएगा समझना। ये आपकी हो गई उत्तर दिशा और ये हो गई आपकी दक्षिण दिशा। ऑलराइट, ये हो गई आपकी पश्चिम दिशा और ये हो गई हमारी पूर्व दिशा। चलिए, अब, अब क्या बात आती है, अब बात आती है कि अंतः उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र के ऊपर क्या है, नीचे क्या है। तो देखें, उत्तर पूर्वी व्यापारिक पवन। अब ये उत्तर पूर्वी पवनें कैसे हैं, तो देखें उत्तर पूर्वी ये है आपकी उत्तर दिशा और ये है आपकी पूर्व दिशा। और उत्तर पूर्वी व्यापारिक पवनें किस तरीके से यहाँ पर आ रही हैं, देखें भाई, ये, ये इस तरीके से आ रही हैं, दिखाई दे रही हैं आपको, कुछ इस तरीके से आ रही हैं। और ये कौन सी दिशा है, यहाँ से हम दिशा को देखें तो ये है हमारी उत्तर पूर्वी दिशा। तो इन्हें कौन सी हवाएं कहा जाएगा, उत्तर पूर्वी व्यापारिक पवनें कहा जाएगा। ऑलराइट, अब नीचे क्या है, दक्षिण पूर्वी व्यापारिक पवन। तो दक्षिण दिशा ये रही, पूर्व दिशा ये रही। दक्षिण पूर्व कहाँ रहा, ये रहा आपका दक्षिण पूर्व। ऑलराइट, ये वाला जो क्षेत्र रहा आपका दक्षिण पूर्व रहा। ठीक है, तो यहाँ से जो आपको हवाएं या पवनें दिखाई दे रही हैं, इस तरफ की ओर दिखाई दे रही हैं और दक्षिण पूरब से आती हुई हमें दिखाई दे रही हैं, दिखाई दे रही है, वही दिशा है, ऐसी तिरछी दिशा है। कौन सी दिशा है, दक्षिण पूरब दिशा है। तो ये पवनें कौन सी हो गई, दक्षिण पूर्वी व्यापारिक पवनें हो गई। इतनी बात क्लियर। ये हो गई आपकी चारों दिशाएं, पूरब, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण। ये हो गया उत्तरी ध्रुव, ये हो गया दक्षिणी ध्रुव। और यहाँ पर जीरो डिग्री की भूमध्य रेखा है, जैसा कि हम सभी जानते हैं। और भूमध्य रेखा के समानांतर ही अंतः उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र है। ठीक है, जिसके ऊपर उत्तर पूर्वी व्यापारिक पवनें आ रही हैं और नीचे से हम देखें तो दक्षिण पूर्वी व्यापारिक पवनें आ रही हैं। क्लियर। अब देखो भैया क्या है, अब यहां पर कुछ पछुआ पवनें चल रही हैं, ये देखें आप, हाँ जी, ये देखें, ये पछुआ पवनें चल रही हैं यहाँ पर, ये देखें, ठीक है। और नीचे की तरफ देखें तो नीचे की तरफ भी पछुआ पवनें चल रही हैं, ठीक। उसके बाद ध्रुवीय पूर्वी पवनें चल रही हैं, ठीक है। इस तरफ की हम बात करें तो इस तरफ ध्रुवीय पूर्वी पवनें चल रही हैं और इस तरफ भी ध्रुवीय पूर्वी पवनें चल रही हैं, ठीक है। क्लियर हो गई बात, क्योंकि ये पूरब की तरफ से आ रही हैं। यहाँ पर आप देखें ये पवनें कहाँ से आ रही हैं, पूरब की तरफ से आ रही हैं। क्लियर हो गई इतनी बात, यहां से यहां तक की बात क्लियर। जितना ये डायग्राम मैंने अभी तक आपको समझाया इतनी बात क्लियर है, उसके बाद ही आगे बढ़ा जाएगा। चला जाए आगे फिर। चलिए, तो अंतः उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र कहां पर स्थित है, कहां से इसमें दक्षिण पूर्वी पवनें आती हैं, कहां से इसमें उत्तर पूर्वी व्यापारिक पवनें आती हैं, ये बात अपन ने जानी। तो यहां पर अब देखें आप कि ये विषुवतीय अक्षांशों में विस्तृत गर्त एवं निम्न दाब का क्षेत्र होता है। ये देखो भाई, अंतः उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र की बात हो रही है। ये रहा आपका अंतः उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र। इसकी स्थिति बताई गई है पहले पॉइंट में। क्या स्थिति बताई गई है कि विषुवतीय अक्षांशों में विस्तृत गर्त एवं निम्न दाब का क्षेत्र होता है। दिखाई दिया आपको विषुवतीय अक्षांशों में, यहाँ पर देखें यह है आपकी जीरो डिग्री की विषुवत रेखा। तो विषुवतीय अक्षांशों में, अक्षांश यानी कि आड़ी रेखा यानी कि क्षैतिज रेखा, तो विषुवतीय अक्षांशों में विस्तृत गर्त और निम्न दाब का क्षेत्र होता है। कैसा क्षेत्र? निम्न दाब का क्षेत्र होता है, ठीक है। और यहीं पर यहीं पर उत्तर पूर्वी एवं दक्षिण पूर्वी व्यापारिक पवनें आपस में मिलती हैं। बिल्कुल यहाँ देखें, ये आ रही है यहाँ से उत्तर पूर्वी पवनें और यहाँ से ये आ रही है दक्षिण पूर्वी पवनें, और यहाँ आके अंतः उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र में आके ये मिल जाती हैं, ठीक। फिर देखें, और यह अभिसरण क्षेत्र या यह अंतः उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र विषुवत वृत्त के लगभग समानांतर होता है। बिल्कुल होता है, विषुवत वृत्त के एकदम समानांतर है, लेकिन लेकिन सूर्य की आभासी गति के साथ साथ यह उत्तर या दक्षिण की ओर खिसकता जाता है। सूरज जब गति करता है तो क्या आपको गति करता हुआ दिखाई देता है? हमें गति करता हुआ तब दिखाई देता है सूरज जब हम भी चलते हैं। जब हम कहीं से ऐसे गुजरते हैं, चलते हैं, पैदल चलते हैं या गाड़ी से, बस से, ट्रेन से, किसी से भी जब हम चलते हैं तो हमें लगता है कि सूरज हमारे साथ साथ चल रहा है, लेकिन वो वास्तव में आपके साथ नहीं चल रहा होता। जैसे ही आप ठहर जाते हैं तो आपको भी सूरज ठहरता हुआ नजर आता है। तो यहां पर क्या कहा गया है? आभासी गति।
आभासी गति यानी कि हमें उस समय ऐसा लगता है कि सूरज हमारे साथ चल रहा है, लेकिन चलता हुआ वैसे तो नहीं दिखाई देता। तो यह अभिसरण क्षेत्र विषुवत वृत्त के लगभग समानांतर होता है, लेकिन सूर्य की आभासी गति के साथ साथ यह उत्तर या दक्षिण की ओर खिसकता भी जाता है। तो ये बात हो गई किसकी? अंतः उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र की। ऑलराइट, क्लियर। चलिए अब देखें मानसून की प्रक्रिया को समझने के लिए कुछ तथ्य आपको दिए गए हैं, उनको भी समझ लेते हैं। तो मानसून की प्रक्रिया को समझने के लिए निम्नलिखित तथ्य महत्वपूर्ण हैं। कौन-कौन से? तो देखो भैया क्या बात कही है पहली लाइन में। पहली लाइन में हमें समझाया गया है कि स्थल तथा जल के गर्म एवं ठंडे होने की विभेदी प्रक्रिया के कारण, ठीक है, ध्यान से सुनना, स्थल तथा जल के गर्म एवं ठंडे होने की विभेदी प्रक्रिया के कारण, यानी कि कब स्थल भाग गर्म रहेगा और कब जल भाग ठंडा रहेगा, उसकी विभेदी प्रक्रिया यानी कि अलग-अलग प्रक्रिया के कारण भारत के स्थल पर निम्न दाब का क्षेत्र, भारत के स्थल पर निम्न दाब का क्षेत्र उत्पन्न होता है। क्योंकि स्थल भाग कैसा है? स्थल भाग, स्थल भाग गर्म, ठीक है, जब स्थल भाग गर्म होगा तब जल भाग ठंडा होगा, जब जल भाग गर्म होगा तब स्थल भाग ठंडा होगा, ठीक है। तो स्थल तथा जल के गर्म होने की विभेदी प्रक्रिया के कारण भारत के स्थल भाग पर निम्न दाब का क्षेत्र बनता है, क्योंकि जब स्थल भाग गर्म होता है यानी कि जो भाग गर्म होता है वहां पर निम्न वायु दाब का क्षेत्र बनता है। ये बात आपको हमेशा याद रखनी है। तो जब स्थल भाग गर्म होगा तो स्थल भाग में क्या रहेगा? स्थल भाग में निम्न वायु दाब का क्षेत्र रहेगा। कैसा क्षेत्र रहेगा? निम्न वायु दाब क्षेत्र रहेगा। ऑलराइट, तो स्थल तथा जल के गर्म एवं ठंडे होने की विभेदी प्रक्रिया के कारण भारत के स्थल भाग पर निम्न दाब का क्षेत्र उत्पन्न होता है, जबकि इसके आसपास के समुद्रों के ऊपर उच्च दाब का क्षेत्र बनता है। ठीक है, समुद्र यानी कि जल भाग, समुद्र का मतलब क्या है? जल भाग। तो जब स्थल भाग गर्म होगा तो वहां पर निम्न वायु दाब क्षेत्र बनेगा और इस स्थल भाग के आसपास जो समुद्री इलाका है यानी कि जो जल भाग है वहां पर कौन सा क्षेत्र बनेगा? उच्च वायु दाब का क्षेत्र रहेगा, वहां पर वायु दाब ज्यादा रहेगा। ऑलराइट, इतनी बात क्लियर है। अब देखें ग्रीष्म ऋतु के दिनों में, गर्मी के दिनों की बात हो रही है, कब की? गर्मी के दिनों की बात हो रही है, तो ग्रीष्म ऋतु के दिनों में अंतः उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र, ठीक है, अंतः उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र जो कि कहाँ है? विषुवत रेखा के समानांतर हमने देखा था, जहां पर दक्षिण पूर्वी और उत्तर पूर्वी व्यापारिक पवनें आकर मिल रही थी। और एक लाइन और पड़ी थी, ध्यान करो, कौन सी लाइन? कि सूर्य की आभासी गति के कारण ये क्षेत्र उत्तर और दक्षिण की तरफ खिसकता भी जाता है।
ये लाइन पड़ी थी, ये लाइन याद रखना है। अब ये लाइन कहाँ काम में आने वाली है? यहाँ पर काम में आने वाली है। कैसे? तो ग्रीष्म ऋतु के दिनों में अंतः उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र की स्थिति, अब ध्यान देना, अंतः उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र की स्थिति गंगा के मैदान की ओर खिसक जाती है। कहाँ? गंगा के मैदान की ओर खिसक जाती है, यानी कि भारत में गंगा का मैदान कहाँ है? ऊपर की ओर, उत्तर की ओर खिसक जाता है ग्रीष्म ऋतु में, ठीक है। और यह विषुवतीय गर्त है अंतः उष्णकटिबंधीय क्षेत्र, जो प्रायः विषुवत वृत्त से पांच डिग्री उत्तर में स्थित होता है, ठीक। और इसे मानसून ऋतु में, यानी कि बारिश के मौसम में मानसून गर्त के नाम से भी जाना जाता है। अब बात समझ में आई कि किस प्रकार से सूर्य की आभासी गति के कारण अंतः उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र जो है ऊपर यानी कि उत्तर या दक्षिण की तरफ खिसक जाता है। तो ग्रीष्म ऋतु में, ग्रीष्म ऋतु में या गर्मी के दिनों में अंतः उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र की स्थिति गंगा के मैदान की ओर खिसक जाती है, यानी कि ऊपर की ओर खिसक जाती है। क्लियर हो गई बात? चलिए अब चलते हैं आगे। हाँ जी, उसके बाद हम चलें हिंद महासागर की ओर। तो हिंद महासागर के बारे में हमें क्या जानने को मिलता है? हिंद महासागर में मेडागास्कर के पूर्व, हिंद महासागर का ही एक द्वीप है मेडागास्कर, तो हिंद महासागर में मेडागास्कर के पूर्व लगभग, पूर्व दिशा में लगभग 20 डिग्री दक्षिणी अक्षांश के ऊपर उच्च दाब वाला क्षेत्र होता है। अब यहाँ पर उच्च दाब वाला क्षेत्र है, मैंने अभी निम्न दाब और उच्च दाब को बहुत अच्छे से समझाया था। तो इस उच्च दाब वाले क्षेत्र की स्थिति एवं तीव्रता भारतीय मानसून को प्रभावित करती है। जी हाँ, क्योंकि हम बात किसके बारे में कर रहे हैं? भारतीय मानसून के बारे में बात करें कि भारतीय मानसून किन किन तरीकों से, कहां कहां से, किस दिशा से, किसके प्रभाव से प्रभावित होता है, ठीक है। तो अब हिंद महासागर के द्वारा भारतीय मानसून कैसे प्रभावित होता है वो बात यहां पर हम कर रहे हैं। तो हिंद महासागर का ही एक द्वीप है मेडागास्कर। तो हिंद महासागर में मेडागास्कर के पूर्व लगभग 20 डिग्री दक्षिणी अक्षांश के ऊपर उच्च दाब वाला क्षेत्र बन जाता है और इस उच्च दाब वाले क्षेत्र की स्थिति और तीव्रता भारतीय मानसून को प्रभावित करती है। क्लियर? फिर अगली बात क्या कही है? ग्रीष्म ऋतु में तिब्बत के पठार की बात कही गई है, ठीक है। <coughs> तिब्बत के पठार की बात कही गई, तिब्बत का पठार कहाँ है भाई? ये रहा आपका भारत, ठीक, और यहां पर हमें स्थिति दिखाई देती है तिब्बत के पठार की, ठीक है, इस तरीके से, <coughs> ठीक। तो ग्रीष्म ऋतु में जो तिब्बत का पठार है बहुत अधिक गर्म हो जाता है, जिसके परिणाम स्वरूप पठार के ऊपर समुद्र तल से लगभग 9 किलोमीटर की ऊंचाई पर तीव्र ऊर्ध्वाधर वायु धाराओं और उच्च वायु दाब का निर्माण हो जाता है। यहाँ भी उच्च वायु दाब का निर्माण हो रहा है, यहाँ भी उच्च वायु दाब का निर्माण हो रहा है, ठीक है। फिर देखें ग्रीष्म ऋतु में हिमालय के उत्तर पश्चिमी जेट धाराओं का, हिमा ग्रीष्म ऋतु में हिमालय के उत्तर पश्चिमी जेट धाराओं का तथा भारतीय प्रायद्वीप के ऊपर उष्ण कटिबंधीय पूर्वी जेट धाराओं का प्रभाव होता है। हिमालय में किसका प्रभाव होता है? ग्रीष्म ऋतु में उत्तर पश्चिमी जेट धाराओं का प्रभाव होता है। और भारतीय प्रायद्वीप की बात करें, ये रहा हमारा हिमालय और ये रहा आपका नीचे का एरिया प्रायद्वीपीय भारत का, ठीक है। क्लियर हो रही है बात? एकदम एग्जैक्ट तो नहीं बना, लेकिन आपको समझाने के पर्पज से बना रही हूं। दो बातें हो रही हैं यहाँ पर, एक बात हो रही है आपके हिमालय क्षेत्र की और एक बात हो रही है आपकी किस क्षेत्र की? प्रायद्वीपीय भारत की। समझ में आ रही है बात? प्रायद्वीपीय भारत और हिमालय में मानसून की बात हो रही है। अब तो ग्रीष्म ऋतु में हिमालय के हिमालय में उत्तर पश्चिमी जेट धाराओं का, ठीक है, हिमालय में उत्तर पश्चिमी जेट धाराओं का और भारतीय प्रायद्वीप के ऊपर उष्ण कटिबंधीय जेट धाराओं का प्रभाव होता है, जिसके कारण यहाँ पर मानसून की स्थिति हमें कुछ दिखाई देती है। ऑलराइट, अब देखें, अब जानेंगे हम एल नीनो के बारे में। तो एल नीनो के बारे में आप सभी ने सुना होगा, प्रशांत महासागर, पेरू, ये बातें कुछ याद आ रही होंगी। तो सबसे पहले तो बात करें कि एल नीनो है क्या। तो एल नीनो बेसिकली एक महासागरीय धारा है। क्या महासागरीय धारा है? एल नीनो क्या है? सबसे पहले हम ये जान लें कि एल नीनो क्या है। तो देखें, एल नीनो जो है एक महासागरीय धारा है। एल नीनो एक महासागरीय जल धारा है, ठीक है। और किस प्रकार की जलधारा है? मैंने आपको बताया था कि दो प्रकार की जलधाराएं होती हैं, एक होती है ठंडी जलधारा और एक होती है गर्म जलधारा, ठीक है। तो देखें, तो एल नीनो किस प्रकार की जलधारा है? गर्म जलधारा है। एल नीनो गर्म जलधारा है या गर्म महासागरीय जलधारा हम इसे कह सकते हैं। ऑलराइट, एल नीनो क्या है? महासागरीय जलधारा है। और ठंडी है या गर्म है तो गर्म जलधारा है, गर्म महासागरीय जलधारा है, ठीक है। तो ठंडी पेरू जलधारा के स्थान पर अस्थायी तौर पर गर्म जलधारा के विकास को एल नीनो नाम दिया गया है, ठीक है। यहां पर ठंडी जलधारा नहीं रहेगी, उसकी जगह पर ठंडी पेरू जलधारा के स्थान पर, ठीक है, तो प्रशांत महासागर के आसपास का जो क्षेत्र है वहां पर ठंडी पेरू जलधारा के स्थान पर अस्थायी तौर पर गर्म जलधारा के विकास को एल नीनो नाम दिया गया है। तो एल नीनो तो क्लियर हो गया कि आखिर ये शब्द है क्या, किसे एल नीनो कहा गया है, क्लियर। फिर देखें, एल नीनो जो है एक स्पेनिश शब्द है। किस भाषा का शब्द है? स्पेनिश भाषा का शब्द है एल नीनो, जिसका अर्थ होता है बच्चा, जी हाँ, तथा जो कि बेबी क्राइस्ट को व्यक्त करता है। किसको? बेबी क्राइस्ट को, क्योंकि ये जो जलधारा है एल नीनो नाम की जो गर्म जलधारा है, यह धारा क्रिसमस के समय बहना शुरू करती है।
कब बहना शुरू करती है ये जलधारा? क्रिसमस के समय बहना शुरू करती है। और एल नीनो की उपस्थिति समुद्र की सतह के तापमान को बढ़ा देती है। क्लियर हो रही है बात? हाँ, तो अगर कोई धारा समुद्र की सतह के तापमान को बढ़ा रही है, यानी कि वो कैसी जलधारा है? गर्म महासागरीय जलधारा है, ऐसा हम जान चुके हैं। क्योंकि कोई भी जलधारा हो, चाहे वो ठंडी जलधारा हो, जब ठंडी जलधारा किसी मार्ग से गुजरती है तो वो उस स्थान को कैसा कर देती है? ठंडा कर देती है। और अगर गर्म जलधारा उस मार्ग से गुजर रही है तो उस मार्ग को कैसा कर देगी? गर्म कर देगी। तो एल नीनो की उपस्थिति, एल नीनो की उपस्थिति है, वो गर्म जलधारा है, तो एल नीनो समुद्र की सतह के तापमान को क्या कर देगी? बढ़ा देगी तथा उस क्षेत्र में व्यापारिक पवनों को शिथिल कर देती है, कमजोर कर देती है। ऑलराइट, तो ये बात हो गई एल नीनो के बारे में। क्या क्या जाना हमने एल नीनो के बारे में? ये प्रशांत महासागरीय जलधारा है, गर्म जलधारा है, ठीक है, और गर्म जलधारा है इसलिए समुद्र की सतह के तापमान को ये बढ़ा देती है। और एल नीनो शब्द किस भाषा का शब्द है? स्पेनिश भाषा का शब्द है, जिसका अर्थ होता है बच्चा, जो कि बेबी क्राइस्ट को व्यक्त करता है, क्योंकि यह धारा क्रिसमस के समय बहना शुरू करती है, इसीलिए ये शब्द जो है बेबी क्राइस्ट को व्यक्त करता है, स्पेनिश भाषा का शब्द है। ऑलराइट, क्लियर। अब बढ़ते हैं आगे। अब देखें, अब बात करेंगे हम दक्षिणी दोलन की। तो देखें क्या है ये दक्षिणी दोलन। तो जब दक्षिण प्रशांत महासागर के उष्ण कटिबंधीय पूर्वी भाग में, कहा जो दक्षिण प्रशांत महासागर का क्षेत्र है उसके भी उष्ण कटिबंधीय, उष्ण कटिबंधीय पूर, पूर्वी भाग में जब उच्च दाब होता है, तब हिंद महासागर के उष्ण कटिबंधीय पूर्वी भाग में निम्न दाब होता है। दो बातें समझने की कोशिश करना, हिंद महासागर और प्रशांत महासागर की यहाँ पर बात कही गई है। किसकी? एक बात कही गई है आपकी प्रशांत महासागर की और दूसरी बात कही गई है हिंद महासागर की। ठीक, चलिए, तो यहाँ पर हमें क्या-क्या बताया गया है दोनों के बारे में। तो प्रशांत महासागर की हम बात करें, स्पेशली प्रशांत महासागर के दक्षिणी छोर की हम बात करें, तो दक्षिण प्रशांत महासागर के उष्ण कटिबंधीय पूर्वी भाग में, किसमें? इस प्रशांत महासागर के उष्ण कटिबंधीय पूर्वी भाग में, पूर्वी भाग में उच्च दाब होता है, इसमें उच्च दाब है, ठीक है, इस भाग में, ठीक। तो हिंद महासागर में क्या होगा? हिंद महासागर के उष्णकटिबंधीय पूर्वी भाग में निम्न दाब होगा। तब हिंद महासागर के उष्णकटिबंधीय पूर्वी भाग में, पूर्वी भाग में क्या होगा? निम्न दाब होगा। ऑल राइट, जब प्रशांत महासागर, जब प्रशांत महासागर के उष्णकटिबंधीय पूर्वी भाग में उच्च दाब होगा तो हिंद महासागर के उष्णकटिबंधीय पूर्वी भाग में ही क्या होगा? निम्न दाब होता है। फिर देखें, कुछ विशेष वर्षों में वायु दाब की स्थिति विपरीत हो जाती है। ठीक है, वायु दाब की स्थिति विपरीत हो जाएगी, यानी कि कुछ विशेष वर्षों में ऐसा भी हो सकता है कि उष्णकटिबंधीय प्रशांत महासागर के उष्णकटिबंधीय पूर्वी भाग में निम्न दाब का क्षेत्र होगा तो हिंद महासागर के उष्णकटिबंधीय पूर्वी भाग में उच्च दाब का क्षेत्र हो जाएगा, परंतु कुछ विशेष वर्षों में ही। तथा पूर्वी प्रशांत महासागर के ऊपर हिंद महासागर की तुलना में निम्न दाब का क्षेत्र बन जाता है। ठीक है, यानी कि कुछ विशेष वर्षों में इसकी स्थिति ठीक उल्टी हो जाती है, विपरीत हो जाती है। और दाब की अवस्था में इस नियतकालिक परिवर्तन को ही किस नाम से जाना जाता है? दक्षिणी दोलन। ये जो परिवर्तन हो रहा है, ठीक है, कि जब यहाँ पर उच्च दाब होगा तो हिंद महासागर में निम्न दाब होगा, और जब हिंद महासागर में उच्च दाब होगा तो प्रशांत महासागर में आ, निम्न दाब हो जाएगा। ये किसके कारण हो रहा है? ये नियत काल परिवर्तन, ठीक है, एक नियत समय के लिए परिवर्तन किस कारण से हो रहा है? दक्षिणी दोलन के कारण से हो रहा है। ऑल राइट, क्लियर हो गई यहां तक की बात? जल्दी बताओ भाई, यहां तक की बात जितनी मैंने समझाई सारी बातें आपको समझ में आई, उसके बाद ही आगे बढ़ा जाएगा। एक बार फिर से रिपीट कर रही हूं, ध्यान से सुनना है सभी को, ठीक है। तो बात हो रही है दो महासागरों के बीच की, एक प्रशांत महासागर और एक हिंद महासागर। तो जब प्रशांत महासागर के दक्षिण छोर पर, ठीक है, तो दक्षिणी प्रशांत महासागर के उष्णकटिबंधीय पूर्वी भाग में जब उच्च वायु दाब का क्षेत्र होता है तो हिंद महासागर के उष्णकटिबंधीय पूर्वी भाग में कैसा क्षेत्र होगा? निम्न दाब का क्षेत्र होगा। लेकिन एक समय के बाद विशेष वर्षों में वायु दाब की स्थिति परिवर्तित भी होगी, यानी कि जब यहां पर निम्न दाब होगा तो यहां पर उच्च दाब हो जाएगा। और ये जो नियत काल परिवर्तन हो रहा है, ठीक है, वायु दाब में ये इस तरीके का परिवर्तन हो रहा है, उसे ही क्या कहा गया है? उसे ही दक्षिणी दोलन के नाम से जाना गया है। ऑल राइट, ऑल क्लियर, बढ़ा जाए आगे फिर। चलिए, तो दक्षिणी दोलन को भी जान लिया। अब देखें मानसून का आगमन और वापसी की अब हम चर्चा करेंगे, ठीक है। इसमें ये मैप बहुत काम में आने वाला है, ध्यान से इस मैप को देखना, ठीक है। जो जो बातें यहां बताई जाएंगी आपको सारी की सारी बातें आपको कहां से कनेक्ट करनी है, इस मैप से कनेक्ट करनी है। ऑल राइट, ऑल क्लियर। चलो अब देखो भाई, मानसून का समय जून के आरंभ से लेकर मध्य सितंबर तक 100 से 120 दिनों के बीच होता है। वर्षा ऋतु की हम बात करें तो वर्षा कब प्रारंभ होती है, मानसून कब आता है, बारिश का सुहाना मौसम कब आता है? जून से शुरू हो जाता है। तो जून के आरंभ से लेकर मध्य सितंबर तक, आधे सितंबर तक लगभग 100 से 120 दिनों के बीच का जो समय रहता है वो किसका समय रहता है? मानसून का। तो सबसे पहली बात तो हमने ये क्लियर कर ली कि कब से कब तक मानसून का समय रहता है। अब देखो, इसके आगमन के समय सामान्य वर्षा में अचानक वृद्धि हो जाती है। जब ये आता है मानसून तो शुरू शुरू में थोड़ी थोड़ी बारिश होती है, लेकिन लेकिन सामान्य वर्षा में जो ये सामान्य वर्षा के साथ आता है इसमें धीरे धीरे अचानक से वृद्धि हो जाती है तथा लगातार कई दिनों तक यह जारी रहता है। फिर हमेशा यानी कि जब तक बारिश का मौसम रहता है जून से लेकर सितंबर तक ये मौसम बना ही रहता है कि पानी गिरता ही रहता है, आए दिन पानी गिरता ही रहता है। ठीक है, एक बात और क्लियर हो गई। ठीक है, एकदम प्रैक्टिकली बातें आपको बताई जा रही हैं। ठीक है, तो इसे क्या कहते हैं? इसे ही कहते हैं मानसून प्रस्फोट या मानसून का फटना कहते हैं तथा इसे मानसून पूर्व बौछारों से पृथक किया जा सकता है। ठीक है, जब मानसून आता है तो थोड़ी थोड़ी सी बारिश होती है, ठीक है, मतलब शुरुआती दिनों में, लेकिन अचानक से एकदम से बारिश बढ़ जाती है और हर रोज बारिश होती है और कहीं-कहीं तो बाढ़ जैसी स्थिति भी बन जाती है। तो जब अचानक से बारिश में वृद्धि हो जाती है तो उसे क्या कहा जाता है? उसे ही मानसून प्रस्फोट या मानसून विस्फोट या मानसून का फटना कहा जाता है। ऑलराइट, क्लियर हो गई बात? कब से कब तक मानसून का समय होता है, कैसे मानसून आता है और कैसे अचानक वृद्धि होती है और अचानक वृद्धि को क्या कहा जाता है। ऑलराइट, क्लियर यहां तक की बात। अब देखो, ये जो मैप आपको दिखाई दे रहा है, ध्यान से इसको देखना है। ये मैप है भारत मानसून का आगमन। ऑलराइट, अब देखो, पूरब से पश्चिम, उत्तर से दक्षिण, चारों दिशाएं आपको दिखाई दे रही होंगी। ये है आपकी पश्चिम दिशा, ये है आपकी उत्तर दिशा, ये है आपकी पूर्व दिशा, पूरब पश्चिम उत्तर, और ये रही आपकी दक्षिण दिशा। ऑलराइट, ठीक है। अब देखो भाई, आगे की जब हम बात करेंगे तब आपको चीजें और अच्छे से स्पष्ट तरीके से समझ में आएगी, कैसे इस मैप से हमें कनेक्टिविटी करनी है। चलिए अब देखें, <coughs> हाँ जी, मानसून के आगमन की बात करते हैं।
तो सामान्यतया जून के प्रथम सप्ताह में मानसून भारतीय प्रायद्वीप के दक्षिणी छोर से प्रवेश करता है। अब मानसून कहां से आता है, कहां से उसकी एंट्री होती है, कौन सा वो भारत का गेट है जहां से मानसून अंदर आता है भारत के अंदर, ठीक है। तो भाई समय और तारीख की हम बात करें, मतलब एकदम एग्जैक्ट तारीख तो नहीं कही, कही जा सकती, लेकिन हम एक समय की बात कह सकते हैं। तो समय होता है मानसून के आगमन का जून के पहले हफ्ते में, ठीक है, फर्स्ट वीक में मानसून भारतीय प्रायद्वीप के दक्षिणी छोर से प्रवेश करता है। कहां से? भारतीय प्रायद्वीप के दक्षिणी छोर से। अब देखो भैया, ये देखो भारतीय प्रायद्वीप का हिस्सा कौन सा है, ध्यान से देखना है आपको मैप में। भारतीय प्रायद्वीप को तो आप जानते ही हैं, प्रायद्वीपीय भारत का हिस्सा कौन सा है, शुरू से आपको फर्स्ट डे से पढ़ाया जा रहा है कि ये हिस्सा जो है प्रायद्वीपीय भारत का है। ये बन गया भैया आपका प्रायद्वीपीय भारत, क्लियर है? हाँ जी। तो ये जो आपका क्षेत्र है प्रायद्वीपीय भारत का क्षेत्र है और जून के प्रथम सप्ताह में प्रायद्वीपीय भारत के दक्षिणी छोर से मानसून भारत में प्रवेश करता है। ये देखो यहां की हम बात करें, ये देखो जून का पहला सप्ताह यानी कि एक जून पांच जून के आसपास की तारीखें हैं। ये देखो भाई, ये ये प्रायद्वीपीय भारत का दक्षिणी छोर है, यहां से मानसून प्रवेश कर रहा है। देखो भाई प्रवेश कर रहा है, ठीक है, क्लियर हो गई बात। अब अगली बात हमसे क्या कही गई है, अगली बात हमसे कही गई है इसके बाद यह दो भागों में बट जाता है। मानसून जून के प्रथम सप्ताह में भारत में प्रवेश करा, कहां से? प्रायद्वीपीय क्षेत्र के, प्रायद्वीप के दक्षिणी छोर से प्रवेश कर रहा है और इसके बाद जैसा ही प्रवेश करता है दो भागों में बट जाता है। वो कौन कौन से दो भाग हैं? तो इसके बाद यह दो भागों में बट जाता है। कौन कौन से दो भाग हैं? एक है अरब सागर शाखा, एक क्या है, एक है अरब सागर शाखा और एक है बंगाल की खाड़ी शाखा, ठीक है। दो भागों में बढ़ जाता है, अरब सागर शाखा और बंगाल की खाड़ी की शाखा। ये याद रखना है, आपसे हमेशा पूछा जा सकता है कि भारतीय मानसून को कितने भागों में बांटा गया है, तो आप बोलेंगे दो भागों में, एक है अरब सागर शाखा और एक है बंगाल की खाड़ी की शाखा। ऑल राइट, फिर अरब सागर शाखा की हम बात करें तो अरब सागर शाखा लगभग 10 दिन बाद, कब? 10 दिन बाद 10 जून के आसपास मुंबई पहुंचती है। आ जाओ भाई, पहुंचाते हैं मुंबई। यह है अरब सागर शाखा, यह है आपका अरब सागर। जून के पहले हफ्ते में मानसून शुरू हुआ है, ठीक है, और लगभग 10 जून तक, 10 जून तक कहां पहुंचाना है इसको? मुंबई पहुंचाना है। तो भैया ठीक है, अरब सागर शाखा ये रही 10 जून की तारीख और ये पहुंच गया यहां से मुंबई पहुंच गया। क्लियर हो रही है बात? अब देखो ठीक है, 10 जून के आसपास मुंबई पहुंच गई अरब सागर शाखा। फिर बंगाल की खाड़ी की शाखा भी तीव्रता से आगे की ओर बढ़ती है। ठीक है, क्या बात की, बंगाल की खाड़ी की शाखा भी तीव्रता से आगे की ओर बढ़ती है और जून के प्रथम सप्ताह में असम तक पहुंच जाती है। ठीक है, ये रही आपकी बंगाल की खाड़ी की शाखा। ठीक है, जो कि आप देखें 1 जून, ये देखें भाई, और ये 5 जून की तारीख कहां पहुंचाना है भाई इसको, इसको हमें असम के आसपास पहुंचाना है। ठीक है, क्लियर हो गई ये बात। अब हाँ जी, तो जून के प्रथम सप्ताह में भारतीय मानसून प्रायद्वीपीय भारत के दक्षिणी छोर से भारत में प्रवेश करता है और इसके बाद ये दो भागों में बढ़ जाता है। एक होती है आपकी अरब सागर की शाखा और एक होती है आपकी बंगाल की खाड़ी की शाखा। और ठीक है, उसके बाद अरब सागर शाखा लगभग 10 दिन बाद, यानी कि 1 जून को प्रवेश किया और लगभग 10 दिन बाद 10 जून तक कहां प्रवेश कर गया, मुंबई के आसपास पहुंच जाता है। और बंगाल की खाड़ी की शाखा भी तीव्रता से आगे की ओर बढ़ती है और जून के पहले सप्ताह में ही, देखें भाई, जून के पहले सप्ताह में ही कहां पहुंच जाती है, जून के पहले सप्ताह में ही ये आपकी पहुंच जाती है, असम तक पहुंच जाती है। ऑलराइट, इतनी बात क्लियर यहां तक की। अब बढ़े आगे, अब देखना, हाँ जी, अब देखें, ऊंचे पर्वतों के कारण मानसून पवनें पश्चिम में गंगा के मैदान की तरफ मुड़ जाती हैं। ठीक है, कहां मुड़ जाएंगी, पर्वत है तो पर्वतों के पार तो जा नहीं पा रही है, पर्वतों के कारण वो हवाएं, मानसूनी हवाएं, मानसूनी पवनें वहीं पर रुक गई हैं और वहां से मुड़ के कहां पहुंच गई हैं, गंगा के मैदानों की तरफ मुड़ जाती हैं। क्लियर हो रही है बात? ये देखें, ये देखें, यहां से इस तरीके से गंगा के मैदान की तरफ ये पवनें मुड़ रही हैं, मुड़ती हुई दिखाई दे रही है, चाहे यहां से हो चाहे यहां से हो। ये देखें आप सभी, क्लियर हो रही है बात? ठीक, तो ऊंचे पर्वतों के कारण मानसूनी पवनें जो है पश्चिम में गंगा के मैदान की तरफ इस तरह मुड़ जाएंगी, यानी कि यहां से एंट्री हुई इनकी, ठीक है, यहां से इस तरीके से एंट्री हुई और यहां पर जहां से पर्वतीय भाग आया तो पर्वतों के ऊपर जाएंगी ही नहीं, कहां मुड़ गई, यहां देखें आप, ये है भाई कहाँ का मैदान, गंगा का मैदान ही है ना ये, तो गंगा के मैदान की तरफ मुड़ जाती हैं और मध्य जून तक, मध्य जून तक अरब सागर शाखा सौराष्ट्र, कच्छ एवं देश के मध्य भागों में पहुंच जाती है। यानी कि सौराष्ट्र और कच्छ कहाँ के भाग हैं, गुजरात के भाग हैं, तो गुजरात तक और देश के मध्य भागों तक, यानी कि मध्य प्रदेश और उसके आसपास के जो राज्य हैं उन तक मानसून कब पहुंच पाता है, जून, बीच जून तक, यानी कि मध्य जून तक, मध्य यानी कि पंद्रह जून तक, ठीक है, क्लियर हो गई बात। अरब सागर शाखा कहां पहुंच रही है? 15 जून तक सौराष्ट्र, कच्छ एवं देश के मध्य भागों में। अरब सागर शाखा की बात करें तो ये देखो 15 जून, यहां देखो सौराष्ट्र, कच्छ और देश के मध्य भागों में इस तरीके से पहुंच रही है। 15 जून की तारीख आपको दिखाई दे रही है, ध्यान से देखिएगा, ये रही 15 जून की तारीख, ठीक है, यानी कि मध्य जून का समय। और ये रही अरब सागर की ही शाखा है, इस तरफ अरब सागर है, तो अरब सागर की शाखा सौराष्ट्र कच्छ होते हुए मध्य भारत तक यानी कि देश के मध्य भागों तक पहुंच जाती है। क्लियर? अब देखें अरब सागर शाखा एवं बंगाल की खाड़ी शाखा, दोनों शाखाओं की अब साथ में बात होगी। तो अरब सागर शाखा एवं बंगाल की खाड़ी शाखा दोनों गंगा के मैदान के उत्तर पश्चिम भाग में आपस में मिल जाती हैं। देखो भाई, गंगा के मैदान में, ये देखें गंगा के मैदान में अरब सागर शाखा और बंगाल की खाड़ी की शाखा कहां पर गंगा के मैदान में आपस में दोनों मिल जाएंगी। ठीक है, फिर दिल्ली की बात करें, दिल्ली में मानसून की बात करें तो दिल्ली में सामान्यतः मानसूनी वर्षा बंगाल की खाड़ी की शाखा से जून के अंतिम सप्ताह में होती है। किससे होती है? सबसे पहली बात तो यह है कि दिल्ली में वर्षा मानसून की किस शाखा से होती है? तो दिल्ली में वर्षा मानसून की बंगाल की खाड़ी की शाखा से होती है। और कब होती है? जून के अंतिम सप्ताह में, लगभग 29 जून को होती है। क्लियर हो गई बात यहां तक की? तो बंगाल की खाड़ी की शाखा ये देखें 5 जून और 1 जून की तारीख, यहां से ये आगे बढ़ेगी और दिल्ली में बारिश ये कब कराएंगी? दिल्ली में बारिश ये लगभग 29 जून तक कराएंगी। ऑलराइट, कौन सी शाखा? बंगाल की खाड़ी की शाखा। क्लियर है यहां तक की बात? क्लियर हो गई? अब बढ़ा जाए आगे, चलिए। <coughs> हाँ जी, अब क्या बात की गई है, जुलाई के प्रथम सप्ताह तक पहुंचते हैं। जून का महीना खत्म, 29 जून तक बारिश कहां पहुंच गई? दिल्ली तक हमने पहुंचा दी, नीचे से लेके यहां ऊपर दिल्ली तक हमने बारिश को पहुंचा दिया है। ठीक है, अब जुलाई के प्रथम सप्ताह तक मानसून पश्चिमी उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, पूर्वी राजस्थान में पहुंच जाता है। कहां कहां पहुंच जाता है भाई साहब? ये देखो, जुलाई के प्रथम सप्ताह तक मानसून पश्चिमी उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश के पश्चिमी भाग में, ठीक है, फिर उसके बाद पंजाब में, हरियाणा में और पूर्वी राजस्थान तक पहुंच जाता है। ऑलराइट, तो कहां कहां पर? उत्तर प्रदेश, उसके बाद हरियाणा, पंजाब और पूर्वी राजस्थान में बारिश कब होती है? जुलाई से शुरू होती है। जुलाई के पहले सप्ताह तक मानसून वहां पर पहुंचता है और मध्य जुलाई तक, जब आधा जुलाई बीत जाता है तो मध्य जुलाई तक मानसून हिमाचल प्रदेश एवं देश के शेष हिस्सों में पहुंचता है।
क्लियर? कब, कब तक? 15 जुलाई तक। कब तक? 15 जुलाई तक मानसून कहां पहुंचेगा? हिमाचल प्रदेश और देश के जो अन्य भाग बचे हैं वहां तक पहुंच जाता है। ऑल राइट, क्लियर कि कैसे कैसे भारतीय मानसून की, अ, मानस-, मानसून का आगमन भारत में होता है। प्रायद्वीपीय भारत के दक्षिणी छोर से जून के प्रथम सप्ताह में होता है और वो कैसे कैसे आधे जुलाई तक यानी कि 15 जुलाई तक ऊपरी भागों तक पहुंच पाता है। ऑल राइट, क्लियर। और दो शाखाओं के द्वारा पहुंचता है, एक है आपकी अरब सागर शाखा और दूसर, दूसरी है आपकी बंगाल की खाड़ी की शाखा। ऑल राइट, अब देखो मानसून की वापसी एक क्रमिक प्रक्रिया है। क्लियर हो रही है बात? मानसून की वापसी कैसी प्रक्रिया है? मानसून की वापसी एक क्रमिक प्रक्रिया है जो भारत के उत्तर पश्चिम राज्यों से सितंबर में प्रारंभ हो जाती है। अब मानसून गया तो है, मतलब मानसून का आगमन तो हो चुका है, लेकिन अब मानसून लौटेगा भी तो, ठीक है। और जैसा कि हमने जाना था कि जून से, जून के प्रथम सप्ताह से, मान लो 1 जून से, कब से? 1 जून से 15 सितंबर तक बारिश का मौसम होता है और बारिश होती है। अब 15 सितंबर से क्या होगा? मानसून वापस लौटने लगेगा, ठीक है। तो मानसून की वापसी भी एक क्रमिक प्रक्रिया है। जैसा मानसून का पहुंचना एक क्रमिक प्रक्रिया थी, एक एक करके वो एक एक जगह पर पहुंचा, तो ठीक उसी तरीके से मानसून का लौटना या मानसून की वापसी भी क्रमिक प्रक्रिया है जो भारत के उत्तर पश्चिमी राज्यों से, किन राज्यों से? ये है उत्तर दिशा, ये है पश्चिम दिशा। तो उत्तर पश्चिमी राज्य कौन से रहे? ये इस तरफ के जितने भी राज्य रहे, उत्तर पश्चिमी राज्यों से बीच सितंबर से यानी कि सितंबर से प्रारंभ हो जाएगी, ठीक है। मध्य सितंबर से लगभग वापसी होना चालू हो जाती है। और उसके बाद देखें कब तक, मध्य अक्टूबर तक की हम बात करें तो मध्य अक्टूबर तक मानसून प्रायद्वीप के उत्तरी भाग से पूरी तरह पीछे हट जाता है। कहां से? प्रायद्वीपीय भारत के उत्तरी भाग से पूरी तरह से पीछे हट जाता है। क्लियर? प्रायद्वीप के दक्षिणी छोर से ये शुरू हुआ था, इसका आगमन कहां से हुआ था? प्रायद्वीपीय भारत के दक्षिणी छोर से शुरू हुआ था और प्रायद्वीपीय भारत के उत्तरी भाग से वापस ये लौट जाएगा। क्लियर हो गई बात? बढ़ा जाए आगे। अब देखें, हाँ, प्रायद्वीपीय के दक्षिणी आधे भाग में वापसी की गति तीव्र होती है। जब प्रायद्वीपीय भारत के दक्षिणी भाग में यह पहुंच जाता है और दक्षिणी भाग का आधा भाग ये कवर कर लेता है मानसून, तो इसकी वापसी की क्रिया और ज्यादा तीव्र हो जाती है, तेजी से ये लौटने लगता है और दिसंबर के प्रारंभ तक देश के शेष भाग से मानसून की वापसी टोटली हो जाती है, मानसून एकदम खत्म हो जाता है। क्लियर है? <laughs> तो मानसून भारत में कैसे प्रवेश करा और कैसे कैसे लौटा, क्लियर हो गई ये बात? तो ये सारी बातें थी भारतीय मानसून के बारे में। इसमें हमने कई सारी चीजें जानी, अंतर अंतः उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र के बारे में जाना, दक्षिणी दोलन क्या होता है, अल नीनो जलधारा क्या होती है, ठीक है, अल नीनो जलधारा का स्वरूप कैसा होता है, तो गर्म होता है, ठीक है, प्रशांत महासागरीय जलधारा है, उसके बारे में जाना। फिर भारतीय मानसून जो है, भारत में मानसून कैसे प्रवेश करता है, कब कब किस जगह पर पहुंचता है और कैसे मानसून भारत से वापस लौटता है, इतनी सारी बातें आज के सेशन में हमने जानी। उम्मीद है कि सारी बातें बहुत अच्छे से आपको समझ में आई होंगी और इसके पहले भी जितने भी वीडियोस में मैंने आपको पढ़ाया है, बाकी इसके जितने भी लेक्चर हुए हैं वो भी आपने पढ़ लिए होंगे। क्लियर हो गई बात? और अगर अब भी आपके मन में कोई भी सवाल हो, कोई डाउट हो, कोई समस्या हो, तो जल्दी से आपको कमेंट बॉक्स में लिख के मुझे भेज देना है, आपके आंसर जल्दी से जल्दी दिए जाएंगे। ऑलराइट, क्लियर? तो मिलते हैं जल्दी अगले लेक्चर में। अगर आप हमारे डेली के लाइव लेसन और रिकॉर्डेड लेसन से जुड़ना चाहते हैं, सारी चीजें उपलब्ध हैं Magnet Brains के यूट्यूब चैनल, वेबसाइट और एप्लीकेशन पर। Magnet Brains इंडिया का number one hundred percent free online education platform है। इसके अलावा अगर आप ई बुक्स और ई नोट्स भी चाहते हैं, उसकी लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, वहां से आप अवेल कर सकते हैं। हमारे पास आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेस उपलब्ध हैं। जी हाँ, इंग्लिश मीडियम, हिंदी मीडियम दोनों में उपलब्ध है। cbse board, Delhi board, bihar board, UP board, mp board, Rajasthan board, इतने सारे बोर्ड के सिलेबस को कवर कराने के साथ साथ उन सारे स्टेट बोर्ड के सिलेबस को कवर कराया जाता है जहां पर NCERT का पैटर्न फॉलो होता है, क्योंकि हम पढ़ाते हैं आपको NCERT से। हमारे पास आपके लिए कई सारे स्पेशल कोर्सेज भी हैं, वैदिक maths, crash course, spoken English और इतने सारे कोर्सेस एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ एकदम फ्री में उपलब्ध कराए जाते हैं। जी हाँ, Magnet Brains यूट्यूब के अलावा अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp पर भी उपलब्ध है। आप हमें वहां भी फॉलो कर सकते हैं, वहां से भी सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो आज के सेशन को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करते हुए चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। हमारे साथ बने रहिए, जुड़े रहिए, पढ़ते रहिए, खुश रहिए। Thank you so much.